हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। देखिए यहाँ पर डेली बेहतरीन कंपनीज के भी रिजल्ट आ रहे हैं, बेकार कंपनीज के भी रिजल्ट आ रहे हैं। बीएसई रिजल्ट कैलेंडर पे आप जाएँगे तो आपको यहाँ पता चलेगा कि डेली रिजल्ट आ रहे हैं और आज के दिन भी अच्छे खासी कंपनीज के रिजल्ट आए, तो कुछ कंपनीज के रिजल्ट कल भी आएँगे और आने वाले टाइम में भी यहाँ पर आते रहेंगे। अब ये रिजल्ट सीजन है तो एक दो महीने यहाँ पर आपके बिजी रहने वाले हैं, तो यहाँ पर रिजल्ट देखना काफी इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ से आपको कंपनीज मिलती है अच्छी अच्छी, ऐसी कंपनी जो आपने नाम नहीं सुना होता, ऐसी कंपनी जो आप अगर यहाँ पर अच्छे से चूज करके स्टडी करके यहाँ पर इन्वेस्ट करते हैं तो आपके पैसे थोड़े से टाइम में अच्छे पैसे बन जाते हैं। तो एक चीज है ये, इसकी तरफ आपको हमेशा ध्यान देना है। तो हम कुछ कंपनीज है उनके रिजल्ट देखेंगे, तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो एक एक करके रिजल्ट देख लेते हैं। सबसे पहले ये है ZF Sterling Gear India Limited। मैंने इस कंपनी के बारे में पहले नहीं सुना। ओके, गियर लिमिटेड है तो I think ये ऑटो एंसिलरी से रिलेटेड स्टॉक होगी। करोड़ में यहाँ पर रिजल्ट है, ये इस क्वार्टर के, लास्ट क्वार्टर के और ये लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर के रिजल्ट है। तो पैटर्न यही रहने वाला है। टोटल इनकम की बात करें तो एक सौ तेरह, एक सौ दस करोड़ की यहाँ पर इनकम है, इससे पहले एक सौ सात, एक से पहले एक सौ सतहत्तर करोड़। इसके अलावा एक्सपेंसेस अगर हम यहाँ पर देख लेते हैं तो कंपनी के यहाँ पर एक्सपेंसेस भी होते हुए नजर आए हैं, 103 करोड़, इससे पहले निन्यानवे, इसके पहले 70। तो यहाँ पर प्रॉफिट में से एक्सपेंस और टैक्स दोनों यहाँ पर घटा देते हैं तो नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निकल के आता है, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं लगभग 5 करोड़ का प्रॉफिट इस बार हुआ है। इससे पहले 4 करोड़ बयासी लाख का प्रॉफिट था, इससे पहले 5 करोड़ 70 लाख का। तो कंपनी का क्वार्टरली बेस पे प्रॉफिट बढ़ा है, बट ईयरली बेस पे प्रॉफिट कम होता हुआ नजर आ रहा है। तो इस शेयर की तरफ ध्यान रखिएगा क्योंकि ये शेयर एक अच्छा खासा साबित हो सकता है। तो इस कंपनी का नाम क्या है, ZF Sterling Gear। आप चाहो तो मैं यहाँ पर एक एक करके क्या कर सकता हूँ, एक एक करके मैं इसके चार्ट से रिलेटेड भी बातें कर सकता हूँ, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है, बस थोड़ा सा यहाँ पर टाइम जाता हुआ नजर आएगा। तो सबसे पहले तो मुझे यहाँ पर राउंडिंग बॉटम बनते हुए दिखाई दे रहा है। कंपनी के रिजल्ट अच्छे खासे आ रहे हैं। ओके, कंपनी यहाँ पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस के तरफ आपको ध्यान देना है। ये एक बेहतरीन सपोर्ट नजर आता है और ये जब तक 693 से ऊपर ना निकले ओके तब तक कुछ करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर रिजल्ट ठीक है क्वार्टरली बेस पे और ईयरली बेस पे अच्छे नहीं है। अगर शेयर नीचे आता है और यहाँ पर मिलता है तो उस टाइम आप इसके बारे में यहाँ पर सोच सकते हैं। अब बात करते हैं दूसरी कंपनी की, इसका नाम है URJA GLOBAL। URJA GLOBAL की हमने काफी बार यहाँ पर बातें करी है। ओके, बहुत पहले बात किया करते थे बट अभी हमने बात नहीं करी। उस टाइम शेयर 4-5 रुपए का हुआ करता था, अभी 10 रुपए का है। टोटल रेवेन्यू यहाँ पर देखेंगे तो 9 करोड़ चौसठ लाख, इससे पहले 10 करोड़, इससे पहले इकसठ लाख का यहाँ पर यहाँ पर रेवेन्यू हुई थी एक साल पहले। तो ईयरली बेस पे अच्छा परफॉर्मेंस है बट क्वार्टरली बेस पे परफॉर्मेंस थोड़ा सा गिरता हुआ नजर आया।
कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस देख लीजिए, आठ करोड़ छियासठ लाख के एक्सपेंस हुए, इससे पहले दस करोड़ पैंतीस लाख के थे, इससे पहले बावन लाख के एक्सपेंसेस थे। तो एक्सपेंसेस ईयरली बेस पे बढ़े हैं, क्वार्टरली बेस पे घटे हैं, ये एक पॉजिटिव बात है। इसके अलावा टैक्सेस एंड ऑल अगर आप दे देते हैं तो यहाँ पर net profit for the period की अगर हम बात करें तो कंपनी का net profit for the period यहाँ पर निकल के आ रहा है अट्ठानवे लाख का, मतलब कंपनी ने अट्ठानवे लाख का प्रॉफिट किया है, इससे पहले बीस लाख था, इससे पहले नौ लाख। तो इस कंपनी की तरफ आपको ध्यान देना है, क्योंकि URJA GLOBAL जिस तरीके के यहाँ पर नंबर पेश करे एक छोटी सी कंपनी ने, ये शेयर अच्छे खासे तरीके से भागता हुआ नजर आ सकता है। इसने एक हाई बनाया था, ओके, हाई बनाने के बाद अगेन मैं हमेशा बताता हूँ लॉन्ग टर्म का कोई मतलब नहीं रहता, लॉन्ग टर्म में बहुत कम शेयर चलते हैं। तो जब भी प्रॉफिट हो रहा हो ना, जब इस तरीके के प्रॉफिट हो रहे हो तो यहाँ पर बेच देना चाहिए, टाइम से निकल जाना चाहिए, अदरवाइज यहाँ पर आप ट्रैप होते हुए नजर आएंगे। तो यहाँ पर वही हुआ, लोअर सर्किट लगते हुए नजर आया, एक अच्छा खासा सपोर्ट बनता हुआ नजर आ रहा है यहाँ पर। ओके, यहाँ की तरफ आपको ध्यान, ध्यान देना है। और इस चीज को हम अपनी क्लासेस में सिखा रहे हैं, अपनी क्लासेस में बता रहे हैं कि यहाँ पर स्टेजेस होती है, ये पहली स्टेज थी, ये दूसरी, ये तीसरी और चौथी स्टेज यहाँ पर। ओके, यहाँ पर किस तरीके से ये चीजें काम करती है क्लासेस में बता रहे हैं। टेक्निकल में आपको इंडिकेशन मिल जाएंगे, basics to advance, research, analysis, कौन से स्टॉक चूज करने हैं, किस तरीके से चूज करने हैं, क्या बेसिस होता है, क्योंकि कभी भी स्टॉक्स ले लेते हैं उसमें पैसा पड़ा रहता है, या फिर ऊपर के लेवल पर ले लेते हैं वहाँ बेचते रहते हैं। तो माँ सरस्वती की कृपया होनी भी बहुत जरूरी है, माँ सरस्वती की आराधना करेंगे, माँ लक्ष्मी भी साथ में यहाँ पर हमें आशीर्वाद देती हुई नजर आएंगी। तो ये दोनों का कॉम्बिनेशन यहाँ पर भी है, रिसर्च और टेक्निकल, तो वहां पर भी कॉम्बिनेशन है माँ सरस्वती माँ लक्ष्मी का। दिवाली भी आ रही है, जा इस कोर्स का फायदा उठाइए और के साथ में थ्री मंथ्स की प्रैक्टिकल लर्निंग कंप्लीट कोर्स कराया जाएगा। स्ट्रेटेजी जो मार्केट में मैं यूज करता हूँ और आपने देखा है कैसे स्टॉक्स को देता हूँ, एक एक और सारे स्टॉक्स भागते हैं, ऑनलाइन नोट्स और सब चीज यहाँ पर आपको मिलती हुई नजर आएगी। तो यहाँ पर क्या करना है आपको इस पर्टिकुलर कोर्स पे जानकारी के लिए व्हाट्सअप कर दीजिए double eight six zero five four zero five zero one, call कर दीजिए eight one six nine two six one zero three seven, call WhatsApp message कुछ करना है जो भी करना है करिए। और यहाँ पर आप पहले सीख लीजिए to earn more first learn more. तो अगर यहाँ पर पैसे कमाने के लिए याद रखिए सीखना बहुत जरूरी है। देते हो ना टाइम आप अच्छा खासा किसके लिए, एक जॉब के लिए सालों देते हो, तो यहाँ पर कुछ महीने की मेहनत कर लोगे तो अच्छा पैसा यहाँ पर बनता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ पर देखिए URJA GLOBAL, अब बात करते हैं supreme holding and hospitality company. यहाँ पर देखिए इनकम यहाँ पर ईयरली बेसिस पे बढ़ी है, क्वार्टरली बेस पे यहाँ पर घटती हुई नजर आ रही है। और टैक्सेस एंड ऑल यहाँ पर देखें तो टैक्सेस भी सेम यहाँ पर ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे घटे, ये अच्छी बात है। और net profit for the period की बात करें 254, ओके, यहाँ पर लैक्स मतलब दो करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, दो करोड़ चौवन लाख, इससे पहले दो करोड़ इकतालीस लाख, इससे पहले बारह लाख। तो कंपनी ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है। SUPREME HOLDING ETC इस कंपनी का नाम है, ध्यान रखिएगा।
Reliance industry RIIL बहुत टाइम पहले आपको बताया था आठ नौ सौ साढ़े नौ सौ पे, आज ग्यारह सौ रुपये पे चल रहा है कुछ टाइम पहले ही। तो टोटल इनकम यहाँ देखिए, टोटल इनकम बढ़ती हुई नजर आ रही है क्वार्टरली ईयरली बेसिस पे, क्वार्टरली ईयरली बेसिस पे ना के बराबर ही बढ़ी है, फ्लैट ही कह सकते हो। एक्सपेंसेस, ओके, एक्सपेंसेस यहाँ पर घटते हुए नजर आ रहे हैं क्वार्टरली ईयरली, ये अच्छी बात होती है। और प्रॉफिट फॉर द पीरियड की अगर हम बात करें तो uh, यहाँ पर देख लीजिए कंपनी का लैक्स में परफॉर्मेंस है, तो मतलब दो करोड़ छब्बीस लाख का प्रॉफिट, इससे पहले एक लाख एक करोड़ चालीस, इससे पहले दो करोड़ पचपन। तो ईयरली बेस पे यहाँ पर प्रॉफिट कम हुआ है, बट क्वार्टरली बेस पे कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा है, तो इस चीज को आप यहाँ पर ईपीएस में भी देख सकते हैं। इसके अलावा RAMASIGNS इंडस्ट्री, रामसाइन इंडस्ट्री यहाँ पर देख लीजिए टोटल इनकम, कंपनी का इनकम यहाँ पर आप देखिए सात करोड़ ग्यारह लाख, इससे पहले सात करोड़ अट्ठासी, एक साल पहले दस करोड़ बारह लाख। तो इनकम यहाँ पर कंपनी कम हो रही है। ओके, और प्रॉफिट की बात कर लेते हैं सीधे, तो कंपनी का जो प्रॉफिट है क्वार्टरली बेस पे बढ़ा है, लगभग दुगना हुआ है, बट ईयरली बेस पे कम हुआ है, उनतालीस लाख का प्रॉफिट है इस बार का। तो यहाँ पर इस कंपनी का ध्यान दे सकते हैं, ऐसी कंपनीज को रखिए नजर पे, क्योंकि ऐसी छोटी छोटी कंपनी अच्छे खासे रिटर्न कभी कभी दे जाती है। L T I, Larsen Toubro Infotech, कल हमने देखा टाटा इलेक्सी, क्या उसकी यहाँ पर क्या रिजल्ट आए थे, देख सकते हैं, खेल खत्म, टाटा इलेक्सी तो खेल खत्म ही है। तो हम बात करें LTI के रिजल्ट बेहतरीन आया है, इनकम देखिए बढ़ती हुई नजर आई है। कंपनी के एक्सपेंसेस देखिए, कंपनी के एक्सपेंसेस थोड़े बहुत यहाँ पर देखिए एम्प्लॉइज कॉस्ट में भी वो कर लिया, तो थोड़े से बढ़े। और net profit for the tax की बात करें तो यहाँ पर देखिए छह करोड़ छह हजार सात सौ अट्ठानवे, ओके, छह मतलब सड़सठ करोड़ के आसपास if I am not wrong यहाँ पर प्रॉफिट होता हुआ नजर आया। इससे पहले तिरसठ, इससे पहले पचपन। तो कंपनी ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे क्या कर रही है, अच्छा परफॉर्मेंस, ईपीएस यहाँ पर अच्छा खासा, कंपनी मिलियन से रुपीस में ये रिजल्ट है, याद रखिएगा। कंपनी की बात करते हैं KESORAM IND, KESORAM IND यहाँ पर देखिए टोटल यहाँ पर क्वार्टरली ईयरली बेस पे यहाँ पर क्या हुआ है, कंपनी के जो इनकम है वो भी कम होती हुई नजर आई है, कंपनी के एक्सपेंसेस भी हुए और यहाँ पर नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें, कंपनी बैक टू बैक यहाँ पर लॉस यहाँ पर शो करती हुई नजर आई है। तो इस कंपनी से थोड़ा सा दूर रहना है, बट नजरें बना के रखनी है ऐसी कंपनीज पे। ICICI Prudential, ICICI Prudential life की अगर हम बात करें तो इन लैक्स में रिजल्ट है अगेन। ओके, यहाँ पर अगर हम यहाँ पर देखते हैं इस कंपनी के, तो यहाँ पर सीधे हम यहाँ पर एक बार प्रॉफिट ही देख लेते हैं सीधे, क्योंकि ये बहुत सारी चीजें होती है इसमें देखने के लिए कि किस तरीके से यहाँ पर फर्स्ट ईयर प्रीमियम आया है, रिन्यूअल प्रीमियम आया है, सिंगल प्रीमियम आया है, वो आप यहाँ पर एक बार देख सकते हैं। बट मैं आपको एक आइडिया दे देता हूँ कि यहाँ पर जितनी भी L I C life insurance की कंपनी है ना, बहुत बूम चलाएगी, ऐसा होगा वैसा होगा, कोविड चला गया, लोग यहाँ पर इंश्योरेंस लेना भूल गए, ये समझ लो एक तरीके से। आफ्टर टैक्स अगर हम यहाँ पर देखते हैं कंपनी का तो कितना उन्नीस हजार नौ सौ अड़तालीस, इससे पहले पंद्रह, इससे पहले फोर्टी फोर। तो एक साल के मुकाबले में देखे कोविड से पहले तो यहाँ पर कंपनी लॉस, यहाँ पर लॉस कम प्रॉफिट होता हुआ नजर आया है, क्वार्टरली बेसिस पे थोड़ा सा बढ़ता हुआ नजर आया है। तो ये सब चीज आप यहाँ पर जाके देख सकते हैं, इन लैक्स में यहाँ पर ये है रिजल्ट।
HDFC bank HDFC bank के भी रिज़ल्ट आ गए हैं। यहाँ पर टोटल इनकम की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं छियालीस छियालीस लाख अठारह हज़ार एक सौ छियानवे लाख इन रुपीज का यहाँ पर क्या हुआ है, इनकम हुई है। इससे पहले इकतालीस था, इससे पहले अड़तीस, तो इनकम बढ़ी है। कंपनी के एक्सपेंसेस की बात करें, कंपनी के एक्सपेंसेस भी यहाँ पर उसी तरीके से यहाँ पर if I am not wrong बढ़ते हुए नजर आए होंगे अट्ठाईस हजार अठहत्तर। तो यहाँ पर, यहाँ पर देखिए अट्ठाईस, अट्ठाईस लाख अठहत्तर हजार नौ सौ अस्सी के आसपास, इससे पहले दो, दो, दो लाख इकसठ हजार, सॉरी छब्बीस लाख उन्नीस हजार के आसपास थे, इससे पहले बाईस लाख चौरानवे हजार। तो कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़े और यहाँ पर सब चीज देख के प्रोविजनिंग, प्रोविजनिंग भी करी है इन्होंने। यहाँ पर देख सकते हैं कितने की, तीन लाख चौबीस हजार की, इससे पहले तीन लाख अठारह हजार, इससे पहले तीन लाख बानवे। तो ईयरली बेस पे प्रोविजनिंग कम हुई है और क्वार्टरली बेस पे प्रोविजनिंग इनकी बढ़ती हुई नजर आई है, बट स्टिल यहाँ पर सब कुछ देखते हैं तो नेट प्रॉफिट की बात करें तो दस लाख साठ हजार पाँच सौ अठहत्तर लाख रुपीज का प्रॉफिट, इससे पहले नौ लाख उन्नीस हजार, इससे पहले आठ लाख तिरासी। तो ईयरली क्वार्टरली बेस पे कंपनी का प्रॉफिट क्या हुआ है, कंपनी का प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आया। ईपीएस उन्नीस का हो गया, इससे पहले सोलह था, इसके पहले पंद्रह। तो कंपनी ने अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है। एनपीएस भी देखने हैं तो यहाँ पर देख लीजिए ग्रॉस एनपीएस, ग्रॉस एनपीएस अगर हम यहाँ पर देखते हैं ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे, यहाँ पर, सॉरी हाँ, तो ईयरली बेसिस पे ग्रॉस एनपीएस कम होते हुए नजर आए, बट क्वार्टरली बेसिस पे एनपीएस बढ़ते हुए नजर आए हैं। Okay, percentage of net NPS भी देखना चाहते हैं तो वो भी देख लीजिए यहाँ पर, वो भी क्या होते हुए नजर आए, क्वार्टरली बेस पे कम हुए और ईयरली बेस पे ज्यादा बढ़ते हुए नजर आए हैं। तो ये सब चीज आपके सामने है। अब बात करते हैं GTPL हैथवे, इस शेयर की तरफ ध्यान दीजिएगा क्योंकि बैक टू बैक अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं। इन मिलियंस में रिजल्ट है। टोटल इनकम छियासठ करोड़ की इस बार की हुई है, इससे पहले चौसठ, इससे पहले साठ। तो ईयरली इनकम यहाँ बढ़ रही है, क्वार्टरली भी बढ़ रही है, एक्सपेंसेस भी साथ साथ बढ़ रहे हैं। और यहाँ पर प्रॉफिट फॉर द पीरियड की बात करें, नेट प्रॉफिट की बात करें तो कितना यहाँ पर इनका प्रॉफिट यहाँ पर घटता हुआ नजर आ रहा है जस्ट बिकॉज ऑफ एक्सपेंसेस. क्या हुआ है कि यहाँ पर चार सौ, चार करोड़ चौहत्तर लाख का प्रॉफिट हुआ है, इससे पहले चार करोड़ बयासी लाख, इससे पहले पांच करोड़। तो कंपनी का प्रॉफिट थोड़ा ही कम हुआ है, बट यहाँ पर ईयरली क्वार्टरली दोनों बेस पे यहाँ पर कम होता हुआ नजर आ रहा है। ईपीएस यहाँ पर ईयरली और क्वार्टरली दोनों बेसिस पे बढ़ रहा है। GANESH HOUSING CORPORATE LIMITED, okay, company यहाँ पर लॉस यहाँ पर शो कर रही है, तो इसलिए इस कंपनी से भी दूर रहना है। BUTTERFLY GANDHIMATI APPLIANCES LIMITED, इस शेयर के बारे में भी बीच बीच में आप खबर सुन लेते हैं कि कैसे यहाँ पर आ रही है। तो यहाँ पर हम बात करें कंपनी से रिलेटेड तो इनके रिजल्ट ये हैं। रेवेन्यू देखिए, कंपनी के रेवेन्यू यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं पूरे तीन सौ इकहत्तर करोड़ का यहाँ पर इनकम हुई है, इससे पहले दो सौ तिरपन, इससे पहले तीन सौ सत्तासी। तो कंपनी का रेवेन्यू ईयरली बेस पे कम हुआ है, क्वार्टरली बेस पे ज़्यादा बढ़ता हुआ नजर आया है। एक्सपेंसेस भी सेम है, एज इट इज रहे। तो यहाँ पर टैक्स आफ्टर प्रॉफिट की बात करें Okay sorry profit after tax की बात करें तो यहाँ पर देख लीजिए आप 25 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, इससे पहले तेरह, इससे पहले 25 करोड़ छियालीस लाख का। तो यहाँ पर ईयरली बेस पे थोड़ा सा या फ्लैट कह सकते हैं कि प्रॉफिट हुआ है, बट ईयरली बेस पे सॉरी ईयरली बेस पे प्रॉफिट फ्लैट हुआ है, क्वार्टरली बेस पे प्रॉफिट यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर ईपीएस में भी सेम चीजें यहाँ पर दे रखी है। तो गांधी मटर की बटरफ्लाई की तरफ आपको ध्यान देना है। इसके अलावा ये कंपनी है 3P LAND HOLDING LIMITED, तो इस शेयर की तरफ ध्यान देना है। क्यों देना है? कंपनी के नंबर अच्छे आते हुए दिखाई दे रहे हैं। टोटल इनकम की हम बात करें तो वन वन फोर पॉइंट यहाँ पर देखिए एक करोड़ चौदह लाख के आसपास है, तैतालीस लाख से नब्बे, तो ईयर इनकम बढ़ी है। और सीधे मैं net profit for the period पे आता हूँ तो यहाँ पर देखिए चौहत्तर पचहत्तर लाख का प्रॉफिट, इससे पहले तेईस, इससे पहले साठ। तो कंपनी का ईयरली क्वार्टरली बेस पे यहाँ पर सब चीज अच्छा खासा प्रॉफिट आता हुआ नजर आया। तो कुछ कंपनियों के रिजल्ट अच्छे आए, कुछ के मिले जुले आए और कुछ के बेकार आते हुए दिखाई दिया। तो इसी तरीके से आपको यहाँ पर रिजल्ट देखने हैं। बहुत सारी चीजें होती है, बट इन चीजों को भी आप देख के यहाँ पर एक आइडिया ले लेते हैं तो याद रखिए काफी अच्छी चीज यहाँ पर मानी जाती है, क्योंकि पूरे रिजल्ट एक दिन में देखना इम्पॉसिबल है, तो इसलिए यहाँ पर एक ओवरव्यू दिया जाता है, तो ओवरव्यू मैंने दे दिया है। वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर करिएगा, INVESTFOREVER चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट जरूर कर लीजिएगा, सपोर्ट करिए, जितना सपोर्ट करेंगे उतनी बेहतरीन वीडियो आपके पास लाते रहेंगे। बाकी ये कोर्स के बारे में और जानने के लिए double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven पे कॉन्टैक्ट करें और technical analysis basic to advance सीखे, रिसर्च एनालिसिस सीखे, और जैसे हम स्टॉक्स बताते हैं वो आप खुद ही यहाँ पर रिसर्च करना, फिर आपको आ जाएगा। So thank you so much, God bless.